हेलो दोस्तों, welcome to our PARIKSHA GAON channel. आपके अपने इस यूट्यूब PARIKSHA गाँव चैनल पर आपका स्वागत है। और आप अपने इस PARIKSHA गाँव चैनल को लाइक, सब्सक्राइब तथा सभी दोस्तों में शेयर कर दीजिए तथा बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए ताकि आने वाली हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर पहुंच सके और आप उसे देख सकें। तो आज हम अपनी संविधान की क्लास में पढ़ेंगे अनुसूचियों के बारे में। तो हम अनुसूचियों के बारे में पूरा अच्छे से अध्ययन करेंगे और हमारा मकसद सिर्फ आपको पढ़ाना नहीं है बल्कि आपको याद कराना है ताकि आप परीक्षाओं में सभी प्रश्नों को आसानी से हल करके आएँ। तो आज हम जानते हैं अनुसूचियों के बारे में। तो हमारे संविधान के मूल संविधान जो था उसमें कुल कितनी अनुसूचियां थी? तो उसमें कुल आठ अनुसूचियां थी, लेकिन इसमें चार और जोड़ दी गई, तो अब कुल अनुसूचियों की संख्या बारह हो गई। तो इन बारह अनुसूचियों का हम आज बेहतरीन तरीके से अध्ययन करेंगे। तो चलिए चलते हैं पहली अनुसूची की तरफ। तो पहली अनुसूची में भारतीय भारतीय संघ के अट्ठाईस राज्यों राज्यों नौ केंद्र शासित प्रदेशों शास केंद्र शासित प्रदेशों का उल्लेख है उल्लेख है। तो आप सोच रहे होंगे जब हमारा मूल संविधान लागू हुआ पहले क्या था, इसमें उनतीस राज्य और सात केंद्र शासित प्रदेश हैं, लेकिन जम्मू कश्मीर से जब से धारा तीन सौ सत्तर हटी तो जम्मू कश्मीर को दो केंद्र शासित प्रदेशों में बांट दिया गया है, एक जम्मू कश्मीर, एक लद्दाख क्षेत्र को, और इस तरह से उसे राज्य राज्य का दर्जा छीन लिया गया, पूर्ण राज्य का दर्जा उससे छीन लिया गया, जिससे हमारे भारतीय संघ में अब अट्ठाईस राज्य और नौ केंद्र शासित प्रदेश बचे हैं। तो पहली अनुसूची में इन्हीं भारतीय संघ के अट्ठाईस राज्य, नौ केंद्र शासित प्रदेशों का उल्लेख है। दूसरी अनुसूची में भारतीय राज्य व्यवस्था भारतीय राज्य व्यवस्था के विभिन्न पदाधिकारियों पदाधिकारियों के वेतन भत्ते के बारे में उल्लेख है, के बारे में उल्लेख है। तो भारतीय राज्य व्यवस्था के विभिन्न पदाधिकारी से मतलब राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, लोकसभा के अध्यक्ष, लोकसभा के उपाध्यक्ष, विधानसभा के अध्यक्ष, विधानसभा के उपाध्यक्ष, राज्यसभा के सभापति, राज्यसभा के उपसभापति तथा विधान परिषद के सभापति, उपसभापति और भारत के प्रधानमंत्री और उनके मंत्रिमंडल तथा उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के जितने भी वेतन दिए जाते हैं, भत्ते दिए जाते हैं या उनको जो सुविधाएं दी जाती हैं, वो भारत की संविधान की दूसरी अनुसूची में उसका उल्लेख किया गया है। अब हम पढ़ेंगे तृतीय अनुसूची के बारे में। तो तृतीय अनुसूची में विभिन्न पदाधिकारियों के शपथ शपथ के बारे में अध्ययन करेंगे। शपथ का उल्लेख है। तो जो विभिन्न पदाधिकारी हैं, अभी जो हमने बताया, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री का मंत्रिमंडल या लोकसभा अध्यक्ष या लोकसभा उपाध्यक्ष या विधान परिषद अध्यक्ष, विधान परिषद उपाध्यक्ष, तो इन लोगों का क्या होती है, शपथ होती है। जब चुनाव जीत जाते हैं तो मुख्यमंत्री हो या प्रधानमंत्री हो या लोकसभा मेंबर हो या राज्यसभा मेंबर हो या विधानसभा के मेंबर हो, तो उनकी शपथ होती है। तो इसका उल्लेख भारतीय संविधान की तीसरी अनुसूची में किया गया है। अब चौथी अनुसूची के बारे में जान लेते हैं। भारत की चौथी अनुसूची में भारतीय राज्य एवं केंद्र शासित प्रदेशों का राज्य सभा में प्रतिनिधित्व का उल्लेख किया गया है, किया गया है। तो चौथी अनुसूची में क्या है कि भारतीय राज्य एवं केंद्र शासित प्रदेशों से राज्यसभा में कितने लोग चुन के जा सकते हैं, इसका प्रावधान किया गया है, इसका उल्लेख किया गया है किसकी, किस अनुसूची के तहत, संविधान की चौथी अनुसूची के तहत कि जैसे उत्तर प्रदेश से 33 लोग चुन करके राज्यसभा में जा सकते हैं। इसी तरह से विभिन्न प्रदेशों से, केंद्र शासित प्रदेशों से कितने लोग चुन के जा सकते हैं, उसका विवरण इसमें है चतुर्थ अनुसूची में। अब याद करने की ट्रिक देखो कि भारतीय संघ के 28 राज्य 9 केंद्र शासित प्रदेशों, चाहे आप, चाहे आप भाग पढ़ेंगे, चाहे अनुच्छेद पढ़ेंगे, चाहे अनुसूची पढ़ेंगे, तो उसमें पहला रहेगा भारतीय संघ के 28 राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों के बारे में ही उल्लेख होगा। तो हमारा देश, उसके 28 राज्य, 9 केंद्र शासित प्रदेश। अब क्या होता है, हम किसी प्रदेश, दूसरे प्रदेश में नौकरी करने के लिए जाते हैं तो सबसे पहले वहाँ के वेतन के बारे में पता करते हैं कि वेतन कितना मिलेगा, कितना भत्ता मिलेगा और कितनी पेंशन मिलेगी, इन सब के बारे में पता, क्या-क्या सुविधाएँ मिलेगी, तो इन सब के बारे में पता करते हैं। तो यहाँ से दूसरी अनुसूची याद हो जाएगी। फिर हमें जब वहाँ पर नौकरी करने के लिए जाते हैं तो हमें फिर शपथ दिलवाई जाती है। तो इस तरह से तीसरी अनुसूची से रिलेशन। अब इसको देखो, चतुर्थ अनुसूची में राज्यों का चौमुखी विकास कैसे हो, तो राज्यों से एक प्रतिनिधित्व चुनकर राज्यसभा में जाएंगे और वो तय करेंगे कि हमारे राज्यों का चौमुखी विकास कैसे किया जाए। तो चतुर्थ अनुसूची से आप याद कर लेंगे कि राज्यसभा में जो राज्यों से चुने गए मेंबर का प्रतिनिधित्व, जो राज्यों का चौमुखी विकास करेंगे, तो उनका उल्लेख किया गया। तो इस तरह से हमें चार अनुसूची आराम से याद हो जाएगी। तो अब हम बात करते हैं पांचवी अनुसूची। यहाँ तक नोट कर लो, थोड़ा-थोड़ा करके पढ़ो, समझ करके पढ़ो तो अच्छी तरह से आपका तैयार हो जाएगा। अब हम चलेंगे पांचवी अनुसूची की तरफ। पांचवी अनुसूची में क्या है? अब पांचवी अनुसूची, पांचवी अनुसूची, पांचवी अनुसूची में क्या है? तो भारतीय जनजाति, भारत के विभिन्न राज्यों में बसी हुई अनु जनजाति या अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजाति के प्रशासन एवं नियंत्रण का प्रावधान है। तो पांचवी अनुसूची में क्या है? अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजाति के प्रशासन एवं नियंत्रण के का उल्लेख किया गया है। अब चलते हैं छठी अनुसूची। छठवीं अनुसूची में क्या है? छठवीं अनुसूची, छठवीं अनुसूची में भारत के पूर्वोत्तर राज्यों जैसे असम, मणिपुर, त्रिपुरा, मेघालय, इन चार राज्यों के अनुसूचित अनुसूचित जाति के प्रशासन का उल्लेख है, उल्लेख है। तो ये दोनों पांचवी और छठी, तो अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के बारे में बात करते हैं। तो वही देखेंगे पांचवी अनुसूची में भारत के सभी राज्यों, केंद्र शासित प्रदेशों में जो भी अनुसूचित जाति तथा अनुसूचित जनजाति के लोग हैं तो उनके प्रशासन और नियंत्रण के बात बारे में बात की गई है। जबकि छठवीं अनुसूची में असम, मणिपुर, त्रिपुरा और मेघालय जो पूर्वोत्तर के राज्य हैं, जो जनजातीय क्षेत्र हैं, उनकी अनुसूचित जाति तथा अनुसूचित जनजाति के प्रशासन और नियंत्रण का उल्लेख किया गया है। तो ये जो अनुसूचित जातियाँ क्या होती हैं, पहले जनजातियाँ क्या होती हैं, तो ये अनुसूचित जाति जो पिछड़ी हैं सामाजिक रूप से, आर्थिक रूप से, न राजनीतिक रूप से, और जनजाति जो जंगलों में रहती हैं, जो पूरी तरह से हमारे मूल व्यवस्था से कटी हुई हैं, तो उनके बारे में उनको मूल व्यवस्था से कैसे जोड़ा जाए, कैसे उनका आर्थिक, राजनीतिक, सामाजिक विकास किया जाए, तो उसके बारे में पांचवी और छठी अनुसूची में वर्णन है। तो याद कैसे रखेंगे कि जो लोग बाउंड्री लाइन से बाहर रह गए, मतलब अंदर नहीं है, व्यवस्था से बाहर रह गए हैं, तो छठवीं अनुसूची, तो बाउंड्री लाइन से बाहर क्या होता है, सिक्स होता है। तो पांचवी छठवीं अनुसूची से याद कर लेंगे कि अनुसूचित जनजाति और जाति तथा जनजाति के प्रशासन के विषय में क्या उल्लेख किया गया है, तो ये पांचवी छठी अनुसूची याद हो जाएगी। अब आप चलते हैं सातवीं अनुसूची की तरफ। तो सातवीं अनुसूची क्या बताती है? सातवीं सातवीं अनुसूची सातवीं अनुसूची में राज्य तथा केंद्र की शक्तियों के बंटवारा है कि राज्य की क्या शक्तियां होंगी तथा केंद्र की क्या शक्तियां होंगी। तो इसमें तीन सूची बनाई गई है, जिसमें एक है संघ सूची और एक है संघ सूची, एक है राज्य सूची और एक है समवर्ती सूची। समवर्ती सूची। अब ये संघ सूची में जो है केंद्र सरकार कानून बना सकती है, जबकि राज्य सूची में दिए गए विषयों पर राज्य सरकार कानून बना सकती है। समवर्ती सूची में राज्य तथा केंद्र सरकार दोनों ही कानून बना सकती हैं। तो संघ सूची में पहले कितने विषय थे? तो पहले संघ सूची में संतानवे विषय मूल संविधान में थे, पर, परंतु वर्तमान में सौ विषय हो गए हैं जिस पर केंद्र सरकार कानून बना सकती है। इसमें मूल संविधान में छाछठ विषय थे, वर्तमान में इकसठ विषय हो गए हैं जिनमें राज्य सरकार कानून बना सकती है। समवर्ती सूची, समवर्ती सूची से मतलब है कि इसमें राज्य सरकार तथा केंद्र सरकार दोनों कानून बना सकती हैं, लेकिन यदि दोनों का कानून समान हुआ तो क्या होगा? तो केंद्र सरकार का कानून लागू हो जाएगा, जबकि राज्य सरकार का कानून खत्म हो जाएगा। तो इसमें मूल संविधान में सैंतालीस विषय दिए गए थे, लेकिन वर्तमान में वर्तमान में जो इनकी संख्या हो गई है वो बावन। अब बावन विषय पर केंद्र तथा राज्य दोनों सरकारें इस पर कानून बना सकती हैं। तो इस तरह से आप याद कर लेंगे संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची। तो सातवीं अनुसूची में क्या है? इन तीनों के यानी राज्यों के और केंद्र केंद्रों के, केंद्र राज्य गवर्नमेंट की शक्तियों का बंटवारा किया गया है। तो सातवीं अनुसूची याद कैसे करेंगे? संघ सात, समवर्ती सात, यानी सा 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 का बड़ा कॉम्बिनेशन है, तो आराम से ऐसे याद हो जाएगा। फिर हम बात करते हैं आठवीं अनुसूची का। आठवीं अनुसूची, अब हम पढ़ेंगे आठवीं अनुसूची के बारे में। आठवीं अनुसूची, आठवीं अनुसूची में भारत की कुल कितनी राज्य भाषा होंगी उसका वर्णन किया गया है, उसका उल्लेख किया गया है। तो मूल संविधान में कुल चौदह भाषाओं को, कितनी भाषाओं को? चौदह भाषाओं को राज्य भाषा का दर्जा प्राप्त है था। लेकिन वर्तमान में इनकी संख्या बढ़ा करके बाईस हो गई है। तो ये जब बढ़ाई गई तो उसमें संविधान में कुछ संशोधन करने पड़े। वो संशोधन किस सन में हुए तो ये याद रखना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो इसको हम थोड़ा एक बना लेते हैं, एक बॉक्स बना लेते हैं और इसमें पहले में लिख लेते हैं भाषा। पहले बॉक्स बॉक्स में लिख लेते हैं भाषा, दूसरे बॉक्स में लिख लेते हैं कि संविधान संशोधन, कौन सा संविधान संशोधन के तहत कौन सी भाषा जोड़ी गई। और तीसरे बॉक्स में लिख लेते हैं वो सन, यानी ये संशोधन किस सन में हुआ। तो इस तरह से एक बॉक्स बनाएंगे तो आराम से याद भी हो जाएगा। तो पहले जो मूल भाषा, मूल संविधान में हमारी चौदह भाषा थी, कितनी थी? चौदह भाषा। तो ये कोई संविधान संशोधन नहीं होगा, ऐसे डैश डैश कर लो। अब फिर जो हुई एक जोड़ी गई, एक भाषा कब जोड़ी गई? तो इक्कीसवां संविधान संशोधन हुआ था, इक्कीसवां संविधान संशोधन हुआ था कौन से सन में? तो उन्नीस सौ सड़सठ में इक्कीसवां संविधान संशोधन संशोधन हुआ था। इसमें एक भाषा जोड़ी गई थी, सिंधी, सिंधी भाषा जोड़ी गई थी। फिर संविधान संशोधन हुआ कौन सा? इकहत्तरवां उन्नीस सौ बानवे में। तो इसमें कितनी भाषा जोड़ी गई? तीन, जिसमें से कोंकणी, कोंकणी, मणिपुरी, मणिपुरी और नेपाली, नेपाली। फिर इस संविधान संशोधन हुआ और भाषाएं जोड़ी गईं। तो फिर कौन सा संविधान संशोधन हुआ? बानवेवां। कब? 2003 में। तो इसमें कितनी? चार भाषाएं जोड़ी गईं। चार कौन-कौन सी भाषाएं थी? मैथिली, संथाली, बोडो, डोंगरी। तो ये चार भाषाएं जोड़ी गई थी बानवे संविधान संशोधन 2003 में। तो एक हमने क्या किया, बॉक्स बना लिया, उससे हमारा आराम से याद हो गया, हो जाएगा। तो ये बॉक्स हमने तैयार कर लिया और हम आराम से याद कर सकते हैं। अब याद करने की ट्रिक दो। कोकड़ी आपका सबसे अच्छा जो बल्लेबाज है, आप जिसको पसंद करते हैं वो है एम एस धोनी। धोनी को आप पसंद करते हैं तो कमान ऐसे कर लें, कमान का से कोंकणी हो जाएगा, माँ से मणिपुरी हो जाएगा और ना से नेपाली हो जाएगा। तो कमान, फिर यहाँ जोड़ लेंगे यम यश धोनी, डोंगरी धोनी, और बा से बैट का बैट का साइलेंट कर लेंगे तो ऐसे याद हो जाएगा आपको। कमान धोनी का बैट, ऐसे याद कर लो। तो कितनी भाषाएं जोड़ी गई लास्ट में, तो आपको आराम से याद हो जाएगी कि इकहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे में कमान, कोंकणी, मणिपुरी, नेपाली, और फिर एम एस धोनी से यम से मैथिली, एस से संथाली, धो से डोंगरी और बैट से बोडो याद हो जाएगी। तो इस तरह से याद भी आराम से हो जाएगी ट्रिक की मदद से। तो इसको नोट कर लेना और आराम से। अब कुल भाषाओं की संख्या कितनी है? बाईस भाषाएं हैं। बाईस भाषाओं को राज्य भाषा का दर्जा दिया गया है आठवीं अनुसूची के तहत।
अब हम नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं अनुसूची के बारे में अध्ययन करेंगे, जो कि बाद में ये चारों जोड़ी गई। मूल संविधान में कुल अनुसूचियों की संख्या आठ थी। तो नौवीं अनुसूची के बारे में, नौवीं नौवीं अनुसूची, तो नौवीं अनुसूची, फिर दसवीं अनुसूची, तो पहले नौवीं अनुसूची के बारे में बात कर लेते हैं। ये जोड़ी गई पहला संविधान संशोधन, पहला संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन के द्वारा। तो जो एक प्रश्न यहाँ से बन जाता है कि पहला संविधान संशोधन कब हुआ था, तो पहला संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था। नौवीं अनुसूची हमारे संविधान में जोड़ी गई थी। तो इसमें क्या हुआ था कि जमींदारी व्यवस्था थी, तब सारी ज़मीनें जमींदारों के पास थी और सरकार को जमा जमींदारी उन्मूलन कानून तथा भूमि सुधार कानून लागू करना था और इसमें प्रॉब्लम आ रही थी। तो उसने क्या किया कि नौवीं अनुसूची को संविधान में जोड़ दिया और इसमें जितने भी विषय थे इस पे क्या हो सकता था कि ज़मींदारों से ज़मीन ली ली जाती या भूमि सुधार किया जाएगा तो आप कोर्ट में या सुप्रीम कोर्ट में याचिका नहीं दायर कर सकते थे, उस पर कोई भी कोर्ट में सुनवाई नहीं हो सकती थी। ये संविधान नौवीं अनुसूची के तहत इसको रखा गया था। तो वर्तमान में कुछ ही विषय थे जिस पे ये कानून बन सकता था, लेकिन अब जो है तीन सौ पचासी अधिनियम हो गए हैं। इसमें तीन सौ पचासी अधिनियम हो गए हैं, जिसके तहत जो गवर्नमेंट होती है, केंद्र या राज्य गवर्नमेंट होती है, ज़मीन हमसे ले सकती है। लेकिन क्या हुआ कि ये केंद्र सरकारें ज़बरदस्ती बिना काम के ही ज़मीन लेने लगी किसानों को, और फिर सुप्रीम कोर्ट ने फैसला किया कि नहीं, इस अनुसूची के तहत अब जो है सुप्रीम कोर्ट में या हाई कोर्ट में किसान या जिसकी ज़मीन है वो याचिका दायर कर सकता है और उस पर सुनवाई हो सकती है। तो ये 2007 से सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर जारी किया था। तो ये हमारी नौवीं अनुसूची हो गई। अब दसवीं अनुसूची में क्या है कि बावनवा चौथा संविधान संशोधन, बावनवा संविधान संशोधन 1985, कब? 1985। चौथी दसवीं अनुसूची बावनवें संविधान संशोधन 1985 के द्वारा जोड़ी गई। तो इसमें क्या हुआ कि पहले होता था कि दल बदल, यानी कुछ लोग होते थे चुनकर जो विधानसभा में या लोकसभा में संसद जाते थे तो पैसे लेकर के दूसरी पार्टी को सपोर्ट कर देते थे और उनको मंत्री पद भी मिल जाता था और पैसे भी मिल जाते थे। तो ये इसका निराकरण करने के लिए संविधान में दसवीं अनुसूची लाई गई और उसमें एक कानून बनाया गया, दल बदल कानून। तो कौन सा कानून था? दल बदल कानून। दल बदल कानून, यानी अब अगर आप दल बदल करके दूसरे दल में जाएंगे तो आपकी सदस्यता वहीं ख़त्म हो जाएगी, फिर आप एमएलए या कहते हैं संसद नहीं रह सकते, आपकी संसद की और एमएलए की सदस्यता ख़त्म हो जाएगी। तो दा से दल, दा से दल और दा से दसवीं, तो दसवीं अनुसूची, ऐसे दल बदल कानून आराम से याद कर सकते हैं। और ये किस संशोधन के तहत लिए लाया गया था? बावनवां संविधान संशोधन के तहत लाया गया था। तो ये दो नौवीं दसवीं याद हो गई। अब ग्यारहवीं और बारहवीं के बारे में बात कर लेते हैं, जो सबसे लास्ट में आई थी। तो ग्यारहवीं अनुसूची, ग्यारहवीं अनुसूची, ग्यारहवीं अनुसूची कब आई थी? तो ग्यारहवीं अनुसूची आई थी उन्नीस सौ सॉरी तिहत्तरवें संविधान संशोधन, तिहत्तरवें संविधान संशोधन संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे में। तो उन्नीस सौ तिरानवे में क्या हुआ था? तिहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ था। उसमें लाया गया था कि ग्राम पंचायत, क्या? ग्राम पंचायत, ग्राम पंचायत को कार्य करने के लिए, कार्य करने के लिए उनतीस विषय दिए गए थे। उनतीस विषय का प्रावधान किया गया, प्रावधान किया गया। तो ग्यारहवीं अनुसूची तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे के द्वारा ग्राम पंचायतों को कार्य करने के लिए उनतीस विषय प्रदान किए गए या प्रदान किया गया। तो इस तरह से आप ग्यारहवीं अनुसूची के बारे में जान गए। अब बारहवीं और लास्ट अनुसूची के बारे में जान लेते हैं। बारहवीं अनुसूची ये आई थी चौहत्तरवें, तिहत्तर के बाद चौहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ था। चौहत्तरवां संविधान संशोधन संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे, उन्नीस सौ तिरानवे। इसमें शहरी क्षेत्रों, शहरी क्षेत्रों के जो निकाय होते हैं, निकायों को या जो स्वसंस्थाएं होती हैं, स्वसंस्थाओं को, स्वसंस्थाओं, स्वसंस्थाओं को कार्य करने के लिए के लिए अट्ठारह विषय दिए गए, अट्ठारह विषय दिए गए। तो कितने विषय का प्रावधान किया गया? अट्ठारह विषय का प्रावधान किया गया है बारहवीं अनुसूची के तहत। शहरी क्षेत्र की जो निचले स्तर की सरकार होती है, यानी नगर निकाय होती है, नगर निगम होती है, उनके अंडर में अट्ठारह क्षेत्र होते हैं, अट्ठारह विषय होते हैं जिन पे वो कार्य कर सकती है। इस तरह से हमने कुल बारह अनुसूचियों का अच्छे से अध्ययन किया, समझ समझ के अध्ययन किया। एक बार रिवीजन करिएगा और आराम से रिवीजन करिएगा कि पहली अनुसूची में, चार अनुसूची में थोड़ा संविधान संशोधन हुआ है, किस सन में हुआ है, तो इसमें दिक्कतें आएंगी, एक दो बार रिवीजन कर लेंगे तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो आज की क्लास अनुसूची के यहीं तक। तो आगे आप हमारे साथ बने रहने के लिए अपने चैनल को लाइक, सब्सक्राइब तथा शेयर कर दीजिए तथा आप बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर पहुंच सके। तो जय हिंद।